गुड इवनिंग स्टड लोग, तो मैं उज्जवल आपका digi stud में स्वागत करता हूं। आज हमारा SSC CGL 2018 TIER 2 का जो टॉपिक है वो है Mixture and Alligation. ठीक है, इसके जो छह क्वेश्चन टायर 2 में आए हुए हैं वो उसका सॉल्यूशन मैं बताऊंगा बिल्कुल आसान तरीके से। ठीक है, लेकिन यार अगर आप इस चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो ताकि जितने भी सीरीज़ मैं चला रहा हूँ उन सब के नोटिफिकेशन आपको रेगुलर बेसिस पे मिलते रहें और आपकी पढ़ाई में कंटिन्यूटी बनी रहे। ठीक है, हाँ तो देखते हैं Mixture Alligation के आज मैं तीन क्वेश्चन कराऊंगा। ठीक है, तीन नेक्स्ट पार्ट में कराऊंगा और ध्यान से देखना, समझने की कोशिश करना। बहुत ईजी क्वेश्चंस हैं, आराम से आपको समझ में आ जाएंगे। ठीक है, फास्ट करने की कोशिश करना, मैं आपको जो भी टाइम लूंगा समझाने में लूंगा। वीडियो पॉज करके एक बार खुद से ट्राई करना, नहीं हो पाता है तो मैं तो हूँ यार। ठीक है, और हिंदी भाइयों के लिए भी मैंने क्वेश्चन दिया हुआ है, उसे ध्यान से देखें और सॉल्व करने की कोशिश करें। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो देखो ये आपका क्वेश्चन है, in what ratio sugar costing rupees sixty per kilogram be mixed with sugar costing rupees forty two per kilogram such that by selling the mixture at rupees fifty six per kilogram there is a gain of twelve percent. तो हिंदी भाइयों के लिए हमारा क्वेश्चन ये है, रुपीज सिक्सटी प्रति किलोग्राम वाली चीनी को रुपीज फोर्टी टू प्रति किलोग्राम वाली चीनी में किस अनुपात में मिश्रित किया जाए जिससे कि मिश्रित चीनी को रुपीज फिफ्टी सिक्स प्रति किलोग्राम के मूल्य में बेचने पर बारह प्रतिशत का लाभ प्राप्त हो सके। ठीक है, तो देखते हैं इसका आंसर कैसे करना है। जो कह रहा है कि आपको आपने कुछ शुगर का अमाउंट 42 पर किलोग्राम पे बेचा, कुछ 60 पर किलोग्राम पे बेचा। ठीक है, तो आपको बताना है कि और इन दोनों को इस तरह से मिक्स किया आपने कि आपने रिजल्टेंट को 56 पर किलोग्राम पे पर किलोग्राम पे आपने बेचा तो आपको 12% का प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, 12% का प्रॉफिट हो रहा है। अच्छा, 12% को हम लोग रेशियो के फॉर्म में क्या लिख सकते हैं, इसको रेशियो के फॉर्म में लिखोगे तो आएगा थ्री बाई ट्वेंटी फाइव। ठीक है, थ्री बाई ट्वेंटी फाइव आएगा, तो प्रॉफिट हो रहा है तो थ्री यूनिट का प्रॉफिट हो रहा है यानी ट्वेंटी एट हो जाएगा over twenty five, that is equal to how much, fifty six rupees over cost price है। ठीक है, this is cost price into cost price, तो कॉस्ट प्राइस आपका कितना हो जाएगा, आपका फिफ्टी आ जाएगा। ठीक है, काटोगे बेटोगे फिफ्टी आ जाएगा। अब क्या होगा, कॉस्ट प्राइस आपका फिफ्टी आ गया, राइट, और ये कॉस्ट प्राइस आपके दिए हुए हैं फोर्टी और सिक्स, फोर्टी टू और सिक्सटी, तो आपका alligation लगा दो। ठीक है, फोर्टी टू और सिक्सटी में alligation लगा दो, ये आपका आ जाएगा फिफ्टी। ठीक है, आप करोगे ये आपका टेन आएगा, ये आपका कितना आएगा फोर्टी टू और ये आपका आएगा एट। ठीक है, तो ये हो गया ख़त्म, ये फोर इस टू फाइव आ गया। ठीक है, फोर इस टू फाइव कहाँ दिख रहा है, फोर इस टू फाइव यहाँ दिख रहा है, और कहीं five is to four, four is to five कहीं नहीं है, तो यही आपका सही आंसर है four is to five. Very easy question it was, कुछ नहीं था इसमें। इस सब क्वेश्चन में ज़्यादा सोचना पाप है, ये सब यार बीस साल से आ रहे हैं एसएससी में। देखो हिंदी भाइयों के लिए क्वेश्चन है हमारा, इंग्लिश में क्वेश्चन पढ़ते हैं। The ratio of the copper to zinc in alloys A and B are ठीक है, इतना रेशियो में दिया हुआ है जिंक ए में, कॉपर और जिंक, और फिर फाइव इज टू नाइन दिया है बी में, ठीक है। A and B are taken in the ratio two is to three, ठीक है। Melted to form a new alloy C, what is the ratio of the copper to zinc in C. अच्छा, हिंदी भाई भी देख लें हमारे क्वेश्चन क्या है, ये हिंदी में क्वेश्चन है, ठीक है। किसी मिश्र मिश्र धातु ए और बी को तांबे और जस्ते का अनुपात क्रमशः इतना है और इतना है, ठीक है। ए और बी को इतने अनुपात में मिलाया जाता है तो नई मिश्र धातु बनाई गई और सी तांबे और जस्ते का अनुपात क्या है। तो देखो इसमें क्या करना है ना, आप पहले तो देखो ए है, ठीक है, ए है, बी है। ए में आपका कितना है थ्री इज टू फोर है, बी में आपका कितना है फाइव इज टू नाइन है, राइट। तो अब देखो दोनों में जो सम करेंगे ना, तीन और चार जोड़ेंगे तो सात आएगा, पाँच और नौ जोड़ेंगे तो फोर्टीन आ रहा है, ठीक है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, दोनों में इक्वल अमाउंट करना पड़ेगा। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें टू से मल्टीप्लाई करेंगे। इसमें अगर हम टू से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा अमाउंट इक्वल हो जाएगा। कैसे, देखो आ, ये टोटल सात आ रहा है, सात में दो मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर्टीन आ जाएगा। तो थ्री इंटू टू ए में कितना हो जाएगा, ये कॉपर है, ये जिंक है, ठीक है, ये कॉपर है और ये जिंक है। तो आपने क्या किया है, टू में मल्टीप्लाई किया है तो ये आपका सिक्स आ जाएगा और ये एट आ जाएगा, और यहाँ पे रेशियो कितना था, फाइव इज टू नाइन था। अब आपका अमाउंट, टोटल अमाउंट बराबर हो गया, ठीक है, फोर्टीन फोर्टीन दोनों में हो गया। अब क्या करना है, ठीक है, दोनों को हमने मिक्स किया टू इज टू थ्री रेशियो में। अब देखो जब टोटल अमाउंट आपका सेम है तो पहले कॉपर लेते हैं। कॉपर का आपने कॉपर का आपने सिक्स यूनिट लिया, सिक्स यूनिट आपने टू से मल्टीप्लाई किया, यानी बारह यूनिट आपको मिला ए से, प्लस बी से कितना मिला, बी से आपको मिलेगा आठ यूनिट है, ठीक है, और तीन यूनिट ले रहे हैं हम बी से, ठीक है, सॉरी बी से कॉपर ये है फाइव फाइव यूनिट ले रहे हैं और यहाँ पे तीन तीन यूनिट तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पंद्रह आ जाएगा। तो कॉपर आपका टोटल नए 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 सी में कितना आ गया, ट्वेंटी सेवन आ गया, राइट। अब आपका जिंक निकालेंगे, जिंक कितना होगा, पहले आपका आठ है, ठीक है, आठ है तो आठ से किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन यूनिट आ जाएगा, प्लस फिर आपका नाइन है, ठीक है, नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी सेवन यूनिट आ जाएगा, राइट। तो सिक्सटीन ट्वेंटी सेवन फोर्टी थ्री आ जाएगा। तो कॉपर और जिंक का रेशियो क्या आ गया, twenty seven upon forty three, twenty seven upon forty three, D answer सही है, ठीक है। कुछ नहीं था इसमें भी, ठीक है, पहले बस आपको अमाउंट इक्वल करना था, टोटल आपका अमाउंट इक्वल हो गया फोर्टीन, तो ये आंसर आ गया। आसान क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा 40 litres of 60 percent concentration of acid solution is added to 35 litres of 80 percent concentration of acid solution, what is the concentration of acid in the new solution. अच्छा, सिर्फ एसिड का कंसंट्रेशन निकालना है न्यू सॉल्यूशन में, ठीक है। आप हिंदी वाले भाई लोग भी देख लो, 60 परसेंट सांद्रता वाले 40 लीटर अम्ल घोल को 80 परसेंट सांद्रता वाले 35 लीटर अम्ल घोल में मिलाया जाता है, नए घोल में अम्ल की सांद्रता कितनी होगी। तो देखते हैं इसका आंसर क्या होगा।
तो देखो इसको भी हम लोग क्या करेंगे ना, एक एसिड मान लेते हैं, ठीक है, फिर आपका एक सॉल्यूशन ए मान लेते हैं, एक सॉल्यूशन बी मान लेते हैं, नहीं इसमें ए बी दिया हुआ है तो एक्स और वाई मान लो, ठीक है, एक्स और वाई मान लो। ए और बी हम लोग क्या करते हैं, एसिड का सॉल्यूशन है और बी कोई दूसरा आ, कोई दूसरा लिक्विड है, ठीक है। एसिड कितना है, साठ प्रतिशत है, यानी छः यानी तीन है, और ये दो है, थ्री टू टू रेशियो में है। वाई में क्या है आपका अस्सी प्रतिशत एसिड है, यानी कि आठ और दो यानी कि चार, फोर इज टू वन है, ठीक है। ए और बी का जो रेशियो एसिड और दूसरे दूसरे लिक्विड का जो रेशियो है फोर इज टू वन है। अब बोल रहा है इसको हमने चालीस लीटर मिलाया, इसको हमने चालीस लीटर इसका लिया, ठीक है, और 35 लीटर इसका लिया, तो what is the concentration of acid in the new solution. तो एसिड का देखो इसमें थ्री यूनिट ले रहे हैं एसिड, तो 40 से मल्टीप्लाई करेंगे तो एसिड का जो कंसंट्रेशन होगा वो आपका हो जाएगा 40 इंटू थ्री, फोर्टी इंटू थ्री यानी कि 120, प्लस इसमें एसिड का कितना हो जाएगा फोर इंटू थर्टी फाइव यानी कि 140, ठीक है। टोटल अमाउंट कितना हो गया 260। और फिर बी जो है, बी लिक्विड है, उसका कंसंट्रेशन है 40, 40 इंटू कितना हो जाएगा 2, ठीक है, प्लस आपका 1 इंटू थर्टी फाइव, तो यानी हो गया 115, ठीक है। तो अब टोटल अमाउंट कितना हो गया, हमको एसिड का निकालना है कंसंट्रेशन टोटल में से, ठीक है, एसिड अपॉन टोटल यानी A upon A plus B. तो एसिड कितना है 260 है और टोटल कितना है, आ, टोटल आपका आ जाएगा 375, ठीक है। हाँ, पाँच से काटते हैं, देखिए कितना आता है आपका आ जाएगा फाइव मतलब टू फिफ्टी टू, ठीक है। पाँच से इसको काटेंगे तो कितना आएगा सेवन फाइव, ठीक है, और हंड्रेड है, परसेंटेज में निकालना है, ठीक है, ये आपका ऑप्शन परसेंटेज में दिया हुआ है, तो थ्री और फोर, ठीक है, ये फोर टाइम्स में कटेगा, थ्री टाइम्स में कटेगा, तो आपका आ गया दो सौ आठ अपॉन तीन, ठीक है, दो सौ आठ अपॉन तीन करोगे तो कितना आएगा सिक्सटी नाइन वन बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है, ये सही आंसर है। तो very easy question it was also. तो 2018 में तो यार मुझे लगता है कि जो Mixture Alligation से क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो तो बहुत सिंपल पूछे गए हैं, इसमें टाइम लग ही नहीं रहा है, वो तो आपको समझाने में थोड़ा बहुत टाइम लग रहा है, ठीक है। इसकी हलवा क्वेश्चन वाली कैटेगरी है, इसमें ज्यादा सोचना पाप। तो देखो आज के लिए इतना ही, मैं डेली बेसिस पे आपके लिए तीन तीन क्वेश्चन ही ले रहा हूँ, आपके लिए भी ज़्यादा बर्डन नहीं होगी, वीडियो भी छोटा होगा, ठीक है, और आप फुल कंसंट्रेशन के साथ समझ भी पाओगे कि तीन क्वेश्चन मैंने कैसे किया है, ठीक है। होप कि आपको हर एक आंसर समझ में आया होगा। Thank you for watching, have a nice day.